हेलो बच्चों, प्यारे बच्चों, जैसा कि हम लोगों ने इलेवेंथ क्लास में chapter number first, second, third और फिफ्थ कर लिया है, आज हम लोग चैप्टर नंबर सिक्स linear inequalities करने जा रहे हैं, जिसमें बच्चों आप लोग कुछ नई तरह की चीज़ें सीखेंगे, ग्राफ सीखेंगे, सॉल्यूशंस सीखेंगे और बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर हम सीखेंगे। और बच्चों ये ग्राफ हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ग्राफ रखेंगे और इनके सॉल्यूशन भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आने वाले समय में हमें इन इनइक्वालिटीज़ की ज़रूरत पड़ती है और इनको किस तरीके से सॉल्व किया जाता है ये सारी चीज़ें हम सॉल्व करके आगे बढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले आपके सामने आता है टॉपिक का नाम लीनियर इनइक्वालिटीज। ठीक है, linear inequalities का मतलब है, लीनियर मतलब एक ऐसी इक्वेशन जिसकी हाईएस्ट पावर वन हो, और इनइक्वालिटीज का मतलब यह है कि ऐसी कंडीशन जब ग्रेटर देन भी हो या लेस देन भी हो या greater less than and equal to भी हो या greater than and equal भी टू हो, तो ऐसी कंडीशन को हम इनइक्वालिटीज कहते हैं। मतलब कोई वैल्यू होगी जो जरूर किसी ना किसी से बड़ी होगी, कोई वैल्यू होगी जो जरूर किसी ना किसी से छोटी होगी, कोई ऐसी वैल्यू हो सकती है जो उसके बराबर और उससे बड़ी भी जा सकती है, कोई ऐसी वैल्यू जो किसी से छोटी और उसके बराबर भी जा सकती है। वो जब हम क्वेश्चंस करना शुरू करेंगे तो बिल्कुल सेम आपको पता, तो हमें पता चलना शुरू हो जाएगा कि आखिरकार ये लीनियर इक्वालिटीज हमसे क्या कहना चाहती है। ठीक है, तो सबसे पहले बच्चों लीनियर इनइक्वालिटीज में six point one, 6.1 हम करने जा रहे हैं, 6.1 करने जा रहे हैं बच्चों। ये लीजिए शुरू करते हैं। एक मिनट बच्चों, चलिए बच्चों देखेंगे। सबसे पहले बच्चों आपको ये बात पता होनी चाहिए कि हमारे लिए ये बात पता होनी चाहिए कि बच्चों हमारे लिए सबसे पहले कुछ नंबरों का ज्ञान होना बहुत जरूरी है। कुछ नंबरों का ज्ञान होना बहुत जरूरी है। जैसे प्यारे बच्चों इंटीजर के बारे में अगर बात की जाए आपसे, इंटीजर के बारे में अगर बात की जाए तो आप नंबर लाइन पे अगर काम करेंगे तो आप क्या देखेंगे कि ये माइनस इन्फिनिटी होता है, ये इन्फिनिटी होता है यहां तक, मतलब उसका सबसे आखिरी इन्फिनाइट और इसका सबसे आखिरी माइनस इन्फिनाइट। और भाई ये यहां से शुरू होता है जीरो से। अब जितना इसके राइट हैंड साइड जाएंगे, जितना राइट जाएंगे वैल्यू लगातार बढ़ती जाएगी। सही बात है, जितना हम राइट जाएंगे वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। लेकिन बच्चों जितना हम लेफ्ट आएंगे, जितना हम लेफ्ट आएंगे वैल्यू लगातार क्या होती चली जाएगी, माइनस होती चली जाएगी। ये इंटीजर कहता है हमसे, ये क्या कहता है, इंटीजर कहता है। अच्छा, फिर रियल नंबर के बारे में आप सभी जानते हैं। रियल नंबर क्या होता है बच्चों, जितने भी नंबर्स पॉसिबल पॉसिबिलिटीज होती हैं लिखने की, वो सारे पॉसिबल नंबर्स, जितने भी पॉसिबल नंबर्स होते हैं वो सारे रियल नंबर्स होते हैं, बस एक को छोड़ के बात हम पहले कर चुके हैं। अच्छा, अगला आता है बच्चों नेचुरल नंबर। तो आपको पता ही है नेचुरल नंबर कौन से होते हैं। नेचुरल नंबर वन से शुरू होके जितने भी पॉजिटिव इंटीजर्स होते हैं, जितने भी पॉजिटिव इंटीजर्स होते हैं, कहां से लेके वन से शुरू होके वो सारे क्या होते हैं भाई, नेचुरल नंबर होते हैं। कौन से नंबर होते हैं, नेचुरल नंबर होते हैं। ठीक है, अब इस बारे में ज्ञान तो आ गया होगा आपको, तो फटाफट नोट कीजिए, फिर मैं आपको इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करवाता हूं। कीजिए। चलिए बच्चों, अब आपने ये नोट कर लिया होगा। अब मैं आपको एक क्वेश्चन करवा एक क्वेश्चन करवाता हूं, उसके बाद धीरे धीरे आपको आइडिया मिल जाएगा कि आखिरकार ये चैप्टर आपसे क्या कहना चाहता है। जैसे देखिए, एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट आपसे कहता है thirty x less than 200, 30x less than 200। अब आपसे कहा है इसने कि सॉल्व करो इसको, सॉल्व करो इसको व्हेन, जब x is a natural number, और सेकंड बोला है आपसे कि x is an integer, x is an integer, ठीक है। चलिए हमें इसे सॉल्व करना है बच्चों कि क्या होगा अगर x एक नेचुरल नंबर है, क्या होगा अगर x एक इंटीजर है। चलिए बच्चों सॉल्व करते हैं, उठाइए नाउ। हमें पता है 30x और ये 200। प्यारे बच्चों देखो इसको दो तरीके से कर सकते हैं। लीनियर इनइक्वालिटी बिल्कुल उसकी तरह होती है जिस तरीके से बराबर होता है, इक्वल होता है। तो हम इसमें क्या करते हैं, जीरो से जीरो कट कर देते हैं, थ्री या मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड करेगा, ऐसे ही करते हैं। तो बच्चों लीनियर इनइक्वालिटी को भी यही मान के चलो कि इसको भी बिल्कुल इक्वल वाले की तरह ही सॉल्व करना पड़ता है। किसकी तरह सॉल्व करना पड़ता है? इक्वल वाले की तरह ही सॉल्व करना पड़ता है। या दूसरा तरीका भी है क्या कि दोनों तरफ भाई क्या हमें यहाँ पे x अकेला करना है, ये बात ध्यान रखना, हमें यहाँ पे क्या अकेला करना है, x अकेला करना है। तो हम क्या करेंगे, बोथ साइड 30 से डिवाइड, ठीक है, ताकि x अकेला हो सके। ये ये बात समझ में नहीं आई तो 30 यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके क्या करेगा, डिवाइड। ये भी कंडीशन सही है। जीरो से जीरो कट कर दोगे, x लेस देन आ जाएगा ट्वेंटी बाई थ्री। ये हमारे पास कंडीशन आ गई, हमारे पास क्या आ गई, कंडीशन। अब पहली बात, x is a natural number, मुझे ऐसी, मुझे सॉल्व करना है, x एक नेचुरल नंबर है, तो क्या बनेगा भाई इसका, जल्दी बता दो। बीस बटा तीन का मतलब होता है सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स। बीस बटा तीन का मतलब क्या होता है, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स। आप डिवाइड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि x जो है चाहिए मुझे वो 6 से छोटा, यानी 6.66 से छोटा चाहिए, और वो भी कैसा चाहिए, नेचुरल नंबर। तो बच्चों 6.66 से छोटा नेचुरल नंबर कौन कौन से होते हैं, तो 1 होता है, 2 होता है, 3 होता है, 4 होता है, 5 होता है और 6 होता है। तो पहले का आंसर ये आ गया। अगला आता है बच्चों सेकंड कि x is an integer, integer चाहिए। तो भाई इंटीजर अगर मुझे चाहिए किससे छोटा, 6.66 से छोटा, तो भाई मैं तो दुनिया भर के लिख सकता हूं यार, 6 और क्या क्या लिख सकता हूं भाई, 6 5, ठीक है, और क्या हो सकता है, 4 3 2 1 0 माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 एंड माइनस इन्फिनिटी तक। कहां तक लिख सकता हूं, माइनस इन्फिनिटी तक। तो बच्चों जहां तक पॉसिबिलिटीज हैं वहां तक पॉसिबिलिटीज इसकी लिख दो। कोई दिक्कत किसी बच्चे को? चलिए उतार लीजिए इसको, फिर एक क्वेश्चन और करवाता हूं।
चलिए ये नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, नोट कर लिया, मतलब आपको जो बोला जाए ना बस आप उसके लिए सॉल्व करो, ठीक है। अब देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं। जैसे एग्जांपल नंबर देखो टू, एग्जांपल नंबर देखो बच्चों टू। एग्जाम्पल टू आपसे कहता है बच्चों, एग्जाम्पल टू आपसे कहता है five x minus three less than three x plus one. कब कब सॉल्व करना है? When x is an integer, और सेकंड है x is a real number. इन दो कंडीशन के लिए हमें सॉल्व करना है बच्चों, इन दो कंडीशन के लिए सॉल्व करना है, ठीक है जी, करते हैं। चलिए नाउ हमारे पास क्या है बच्चों, पांच एक्स माइनस तीन और तीन एक्स प्लस वन। अब आपको पता है करना क्या है इसमें, करना है आपको ये कि x वाली कंटेंट को अलग कर दो, यानी x वाली पार्टी को अलग कर दो, बिना x वाली पार्टी को अलग कर दो, सिंपल। तो भाई ये फाइव एक्स है, ये थ्री एक्स है, बड़ा फाइव एक्स है तो थ्री एक्स को उठा के इसके पास ले आओ, प्लस का थ्री एक्स इधर आके माइनस का थ्री एक्स, माइनस का थ्री इधर आके प्लस का थ्री। पता है ना मैंने क्या बताया कि इनइक्वालिटी में भी हम बिल्कुल इक्वल वाले जैसा काम करके चलते हैं। तो पांच में से तीन गया दो एक्स, तीन और एक चार, दो यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके divide, cancel out two, x is less than two. अब सॉल्व करो, पहला किसके लिए सॉल्व करना है, x is an integer, integer के लिए सॉल्व करना है। तो बस दो से छोटा, तो दो से छोटा कौन कौन हो सकता है, वन हो सकता है, zero, minus one, minus two, minus three और कहां तक, माइनस इन्फिनिटी तक। चलो ठीक है, अगला second, x is a real number. अब रियल नंबर के लिए सॉल्व सॉल्व करना है, तो बच्चों रियल नंबर के लिए तो सॉल्व आप कहां तक कर सकते हो, माइनस इन्फिनिटी तक जा सकते हो, और रियल नंबर तो इनके बीच में कुछ भी हो सकता है, तो हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो याद करो बच्चों, मैंने आप लोगों को एक समय में यानी कि सेट्स के चैप्टर में इंटरवल्स पढ़वाए थे। क्या पढ़ाए थे मैंने? इंटरवल्स पढ़ाए थे। और प्यारे बच्चों, इंटरवल का केस आप अच्छे से जानते हैं, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, अगर आप ये समझ गए तो फिर सब कुछ समझ जाओगे। इंटरवल के केस में हमने ये पढ़ा था कि अगर सिर्फ लेस देन या ग्रेटर देन का साइन हो तो आप ओपन ब्रैकेट यूज करेंगे, और अगर लेस देन या ग्रेटर देन के नीचे इक्वल का भी साइन हो तो हम क्लोज्ड ब्रैकेट यूज करेंगे। ये बात हमने सेट्स के इंटरवल वाले टॉपिक में सीखा था। अच्छा, अब बच्चों मैं ये बताना चाहूंगा कि अगर आप ये कहते हैं, अगर आप ये कहते हैं कि कोई चीज दो से छोटी है तो बच्चों वो कहां तक छोटी हो सकती है, जल्दी बता दो। वो इन्फिनिटी तक छोटी हो सकती है कि नहीं हो सकती, जल्दी बता दो। अगर मैं कहता हूं कोई चीज दो से छोटी है तो वो कहां तक छोटी हो सकती है, माइनस इन्फिनिटी तक छोटी हो सकती है। कहां तक छोटी हो सकती है, माइनस इन्फिनिटी तक छोटी हो सकती है। और जब भी हम लोग इंटरवल लिखते हैं वो लेफ्ट टू राइट लिखते हैं। क्या लिखते हैं, लेफ्ट टू राइट। ये बात बच्चों ध्यान रखना, ऑलवेज इंटरवल कहां से कहां लिखा जाता है, लेफ्ट टू राइट लिखा जाता है। तो इसलिए प्यारे बच्चों बहुत अच्छे से इस बात को समझना, ठीक है, कि अगर कोई चीज दो से छोटी हो सकती है तो कहां तक छोटी हो सकती है, माइनस इन्फिनिटी तक इसके पॉसिबल बन सकते हैं। इसलिए जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो इसके रियल नंबर का सॉल्यूशन जो आएगा वो क्या आएगा, माइनस इन्फिनिटी से लेके टू तक। अब माइनस इन्फिनिटी के बारे में हमारे पास कोई जानकारी नहीं थी, इसलिए ओपन ब्रैकेट, और दो के साथ भी क्या है, सिर्फ लेस देन का साइन है, इसलिए ओपन ब्रैकेट, यानी इनके बीच में कुछ भी आ सकता है, इनके बीच में कुछ भी आ सकता है, ठीक है। चलिए सॉल्व कीजिए इसको, कीजिए इसको नोट कीजिए। चलिए ये आपने नोट कर लिया होगा। इसी तरह एग्जाम्पल नंबर थ्री आपको थ्री फोर फाइव ये सब करना है, ठीक है। चलिए सिक्स पॉइंट वन में आपको करना है क्वेश्चन नंबर एक से लेके चार तक, क्वेश्चन नंबर एक से लेके चार तक। अब मैं आप लोगों को, अब लोगों, मैं आप लोगों को पांच से लेके क्वेश्चन नंबर फाइव से लेके ट्वेंटी तक के, वन से लेके फोर तक के अब आप कर सकते हो। अब मैं आपको फाइव से लेके ट्वेंटी तक के क्वेश्चंस करवा रहा हूं, जिसमें बच्चों इसमें यह बोला गया है फाइव से सिक्सटीन तक में तो बस बोला है सॉल्व करो, फाइव से सिक्सटीन तक में क्या बोला है, सॉल्व करो। लेकिन सेवनटीन से ट्वेंटी तक में बोला है कि सॉल्व करने के साथ साथ इनको नंबर लाइन पे भी दिखाओ। इनको किस पे दिखाओ, नंबर लाइन पे। लेकिन प्यारे बच्चों मैं आपको पांच से लेके बीस तक के जितने भी क्वेश्चन करवाऊंगा सबको नंबर लाइन पे करके दिखाऊंगा। सबको किस पे करके दिखाऊंगा, नंबर लाइन पे। तो आइए सॉल्व करते हैं। ये नोट कर लिया होगा अभी आपने, ठीक है। चलिए अब सबको नंबर लाइन पे मैं आपको शो करके दिखाता हूं। चलिए सबसे पहले आता है question number five, four x plus three less than five x plus seven, ये दिया हुआ है। तो मैंने क्या बताया, ऐसे नंबरों को सॉल्व करेंगे तो हमेशा बड़े नंबर के पास छोटा नंबर लेके जाएंगे, यानी x वाले को देखना, मैं नंबरों को नहीं देखना, x वाले को देखना है। तो ये प्लस का फोर उधर जाके माइनस, ये प्लस का सेवन इधर आके माइनस।
तो ये आ गया माइनस का फोर और ये आ गया एक्स, तो यानी कि एक्स माइनस चार से बड़ा आएगा। एक्स क्या आएगा? माइनस चार से बड़ा। आपसे कहा गया नंबर लाइन पे शो करो भाई, इसको नंबर लाइन पे शो करो। ये माइनस इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी, हाँ भाई डॉट डॉट डॉट, ये माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच एंड सो ऑन। हाँ भाई किससे बड़ा चाहिए हमें? चार से बड़ा। तो इसके ऊपर ऐसे करके खाली गोला बनाओ। क्या गोला बनाओ? खाली गोला। इस खाली गोले का मतलब यह है कि हमें माइनस चार से बड़ा या छोटा लेना है, लेकिन माइनस चार को इंक्लूड नहीं करना। अगर डार्क गोला लगा दोगे तो इंक्लूड का साइन होता है, तो यानी आप खाली गोला लगाएँगे इसका मतलब इंक्लूड नहीं हो रहा है। अब माइनस चार से बड़ा चाहिए तो माइनस चार से बड़ा चाहिए तो इधर की तरफ तीर कर दो, यानी एरो जो है माइनस चार से बड़ा चाहिए तो इस तरफ, क्योंकि माइनस चार से बड़ा किस तरफ होगा? राइट हैंड साइड। तो बस ऑब्वियस सी बात है हम एरो को इस साइड कर देंगे। और क्या लिखेंगे रिजल्ट में? रिजल्ट में इसका इंटरवल, अगर इंटरवल लिखने की बात आती है तो इंटरवल क्या लिखेंगे भाई, जल्दी बता दो। माइनस चार से बड़ा, माइनस चार से बड़ा, माइनस चार से बड़ा कहां तक बड़ा हो सकता है भाई वो? इन्फिनिटी तक। और दोनों तरफ ब्रैकेट कैसा आएगा? ओपन। क्यों? क्योंकि यहां पे इक्वल का साइन नहीं है। ठीक है, चलो छठा देखेंगे। छठा देखो, चलो छठा खुद करना, सातवां देखो। Three x minus one less than and equal to two x minus three, ये आ गया। चलो पहले अंदर सॉल्व कर लो, इसको सिंप्लीफाई कर लो। Three x minus three, two x minus six. अब टू छोटा है, थ्री बड़ा है, इसको उठा के इधर लाओ, माइनस का टू एक्स, माइनस का थ्री इधर आके प्लस का थ्री, एक्स माइनस थ्री। यानी हमने क्या देखा बच्चों, हमने देखा x माइनस थ्री से छोटा और उसके बराबर है। ठीक है, तो मैं इसको यहां पर रिप्रेजेंट करूंगा। ये रही आपकी नंबर लाइन, ये आपका माइनस इन्फिनिटी, ये है आपका इन्फिनिटी। ठीक है, क्या कह रहा है? x x माइनस थ्री से छोटा, जीरो एक, सॉरी हाँ ठीक है, एक दो तीन चार पांच एंड सो ऑन, और बाकी माइनस थ्री से छोटा, माइनस एक, माइनस दो, minus three, minus four and so on. हाँ भाई, ओ हो हो, माइनस थ्री से छोटा चाहिए ना, चलो ठीक है, तब भी मेरे को क्या दिक्कत है भाई। हाँ जी, तो ये रहा माइनस थ्री से छोटा, लेकिन माइनस थ्री से छोटे के साथ साथ इक्वल भी चाहिए, तो मैं गोला कैसा लगाऊंगा जल्दी बता दो। डार्क गोला लगाऊंगा। क्या लगाऊंगा? डार्क गोला, और एरो इस साइड, एरो इस साइड, क्योंकि मुझे छोटा चाहिए। मुझे क्या चाहिए? छोटा। तो इसका इंटरवल क्या बनेगा जल्दी बता दो। हाँ भाई, इंटरवल क्या बनेगा? माइनस इन्फिनिटी से लेके, क्योंकि हमेशा मैंने क्या बताया, इंटरवल हमेशा कहां से कहां चलता है?
लेफ्ट से राइट चलता है। क्या चलता है? लेफ्ट से राइट। तो इस बात का ध्यान रखना बच्चों कि जब भी इंटरवल चलाओगे तो लेफ्ट टू राइट चलाओगे, राइट टू लेफ्ट कभी नहीं चला सकते। मानता हूं कि माइनस थ्री से छोटे की तरफ जा रहे हैं, लेकिन इंटरवल हमेशा किधर चलता है? Left to right. तो लेफ्ट में एरो करने के बाद लेफ्ट में कौन आया? Minus infinity. राइट में कौन आया? Minus three. माइनस इन्फिनिटी की कोई कंडीशन नहीं है, एरो ये वाला ब्रैकेट, लेकिन माइनस थ्री के लेस देन के नीचे इक्वल है तो कौन सा ब्रैकेट लगेगा? Open bracket. कौन सा ब्रैकेट लगेगा? Open bracket. ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ खुद कर सकते हो, नाइन कराता हूं, नाइन कराता हूं। X plus x upon two plus x upon three less than eleven, less than eleven. चलिए इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन सॉल्व करेंगे, थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, थ्री टू जा सिक्स, एलसीएम आ गया ना इसका। अब सिक्स वन, ये सिक्स को वन से डिवाइड करेंगे सिक्स, और सिक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स एक्स, टू से मल्टी, टू से डिवाइड करेंगे थ्री, थ्री एक्स, थ्री से डिवाइड करेंगे टू, टू एक्स, तो क्या होगा, इसके नीचे कुछ नहीं तो वन, छह तीन नौ और दो ग्यारह एक्स बटा छह और ये वन। अब क्या करेंगे बच्चों, कुछ नहीं करना, चलो ये तो वन हटा दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। छह यहां डिवाइड कर रहा, वहां जाके क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा। इलेवन यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके क्या करेगा, डिवाइड करेगा। इलेवन से इलेवन कट गया, x is less than six, x is less than six, ठीक है बच्चों, x is less than six. अब क्या करना है, इसको नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है, तो शायद मुझे अच्छे से पता है कि आप लोग कर लोगे, तो एक बार इसको जल्दी से नोट कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी से नोट कीजिए और मुझे करके भी दिखाइए। नोट कर लिया होगा बच्चों आपने ये, ठीक है। चलो नंबर लाइन नहीं बनाया, चलो नंबर लाइन बना देते हैं भाई इसकी, ठीक है। तो यहाँ पे एक ले लेते हैं, जैसे इस, इसको, इसको शो करके दिखा रहा हूँ इसके लिए, ठीक है। ये देखो यहाँ पे एक और ले लेते हैं सिक्स, ऐसे डॉट डॉट डॉट। तो भाई इसका कैसा बनेगा, सिक्स से छोटा, तो सिक्स से छोटा लेकिन इक्वल नहीं है, तो खाली ये खाली गोला और इधर लेस देन की तरफ। तो इसका मतलब इंटरवल क्या बना इसका, इंटरवल, इंटरवल बना माइनस इन्फिनिटी से लेके कहां तक, सिक्स तक, ठीक है। समझ में आई बात, करो।
ठीक है बच्चों, ये नोट कर लिया होगा सभी बच्चों ने। पाँच, सात और नौ क्वेश्चन, छठा आपको खुद करना है, आठवां आपको खुद करना है और नाइन मैंने कराई दिया। हाँ भाई, टेन आपको खुद करना है। अब मैं आपको करा रहा हूं इलेवन। चलो इलेवन ट्वेल्व दोनों मैं कराऊंगा। Eleven, three x minus two five five two minus x three. ठीक है, चलो भाई शुरू करते हैं। तो थ्री को थ्री से करोगे तो थ्री थ्री जा नाइन, पता है ना क्या, क्रॉस मल्टीपल कर दो जैसा हम इक्वल वाले में करते हैं। तो इसको करेंगे थ्री थ्री जा नाइन एक्स माइनस टू, फाइव को इससे करोगे फाइव फाइव जो twenty five two minus x. अब नीचे से नीचे मत कर देना क्योंकि ये इक्वल वाला काम कर रहा है। ठीक है, तो अंदर multiply nine x minus eighteen और ये पच्चीस दूनी पचास माइनस पच्चीस एक्स। ठीक है, तो ये माइनस का पच्चीस इधर आके प्लस का हो जाएगा और ये माइनस का अठारह इधर आके प्लस का अठारह। पच्चीस और नौ कितने होते हैं बच्चों, चौंतीस एक्स, और पचास और अठारह कितने होते हैं, सिक्सटी एट। हाँ जी, थर्टी फोर यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहा है, यहाँ पे डिवाइड करेगा। थर्टी फोर वन जा थर्टी फोर, थर्टी फोर टू जा सिक्सटी एट, तो x is less than equal to two. ये आ गया। नंबर लाइन पर रिप्रेजेंटेशन होएगी इसकी। ये माइनस इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पांच, सोन, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पांच, सोन। हाँ जी, दो से छोटा और उसके बराबर, तो दो से छोटा और उसके बराबर, तो लीजिए, यानी कि माइनस इन्फिनिटी से दो तक, और ब्रैकेट कौन से वाला, क्लोज्ड। ब्रैकेट कौन से वाला, क्लोज्ड। क्या सभी बच्चों को क्लियर हो रही है बात? सभी बच्चों को क्लियर हो रही है? ठीक है जी।
चलिए ग्यारहवां हो गया, अब बारहवां देखिए, ट्वेल्थ, ट्वेल्थ देखिए, one by two three x upon five plus four greater than and equal to one by three x minus six. तो इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन सॉल्व करेंगे, वन बाय टू, इसको इससे करेंगे थ्री एक्स, इसको इससे करेंगे, इसको इससे करेंगे फाइव फोर जा ट्वेंटी। अब करेंगे नीचे से नीचे, ठीक है ना भाई, तो फाइव वन जा फाइव। क्यों करेंगे नीचे से नीचे? क्योंकि बीच में प्लस और माइनस है, ना कि इक्वलिटी है। हाँ जी, ये आ गया x minus six upon three. चलिए ये क्या बन जाएगा बच्चों, थ्री एक्स प्लस ट्वेंटी, अंदर मल्टीप्लाई कर दो, फाइव टू जा टेन, और ये x minus six upon three. अच्छा अब इनइक्वालिटी आ गई, ठीक है, तो अब थ्री को इससे मल्टीप्लाई, टेन को इससे मल्टीप्लाई करो, nine x sixty, ten x minus sixty. तो क्या करेंगे, टेन एक्स बड़ा उधर है तो नाइन को उठा के इधर ले आएँगे, सिक्सटी को उठा के इधर ले आएँगे, plus sixty, ten x minus nine x, तो ये आ जाएगा वन ट्वेंटी, और ये कितना आ जाएगा भाई एक्स, यानी एक्स वन ट्वेंटी से छोटा चाहिए, एक्स वन ट्वेंटी से क्या चाहिए, छोटा चाहिए। ये माइनस इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी, ठीक है जी, और ये वन ट्वेंटी से छोटा चाहिए, तो ये ले लो भाई जीरो, सॉरी ये ले लो यहाँ जीरो, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, इस तरीके से वन ट्वेंटी, ठीक है, वन थर्टी इस तरीके से, ठीक है, ये माइनस टेन, माइनस ट्वेंटी इस तरीके, minus twenty dot dot dot, ठीक है। अच्छा वन ट्वेंटी से छोटा, वन ट्वेंटी से छोटा, लेकिन इक्वल भी तो चाहिए, तो बस ये आ गया, तो यानी कि क्या बनेगा, माइनस इन्फिनिटी से वन ट्वेंटी और इक्वल भी है तो ब्रैकेट बड़े वाला, ठीक है। चलिए सॉल्व कीजिए जरा इसको, फटाफट सॉल्व कीजिए।
हाँ जी बच्चों, ये हो गया होगा आप सॉल्व। हाँ जी, तो प्यारे बच्चों ये नोट कर लिया होगा आपने। देखिए बच्चों अब आगे देखेंगे। हाँ जी बच्चों, ट्वेल्थ हो गया, थर्टींथ हो गया, नहीं थर्टींथ आप खुद कर लोगे, फोर्टींथ भी आप खुद कर लोगे, फिफ्टीन सिक्सटीन करा रहा हूँ, सिक्सटीन करा रहा हूँ मैं, फिफ्टीन आप खुद करना। Two x minus one upon three और three x minus two upon four minus two minus x upon five, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। Two x minus one upon three solve करो बच्चों। अभी देखो इसके बीच में क्या है, माइनस है, तो फाइव को इससे मल्टीप्लाई करो, five three x minus two minus four को इससे मल्टीप्लाई करो, four two minus x upon नीचे को नीचे फाइव फोर जो twenty, two x minus one upon three fifteen x minus ten, four two जा eight minus minus plus four x upon twenty, two x minus one upon three, पंद्रह और चार उन्नीस एक्स, दस और आठ अठारह अपॉन में ट्वेंटी। अब इक्वलिटी आ गई, फिर ट्वेंटी को इससे करेंगे तो two x minus one twenty और ये three nineteen x minus eighteen, multiply कीजिए ट्वेंटी से, फोर्टी एक्स माइनस ट्वेंटी, ये fifty seven x minus fifty four आता है ना टेबल, नाइनटीन थ्री जा नाइन एटीन थ्री जा। अब एक्स वाली पार्टी फिफ्टी सेवन बड़ी है तो उसको उठा के उधर ले जाओ, इसको उठा के इधर। भाई माइनस का फिफ्टी फोर इधर आके प्लस का, प्लस का फोर्टी इधर आके माइनस का, तो फिफ्टी फोर में से ट्वेंटी गया थर्टी फोर, फिफ्टी सेवन में फोर्टी गया सेवनटीन एक्स, सेवनटीन या मल्टीप्लाई कर रहा है इधर आके डिवाइड करेगा, सेवनटीन टू जा, तो two less than and equal two less than equal to x is less than and equal to two, यानी एक्स जो चाहिए हमें, एक्स जो चाहिए हमें वो क्या चाहिए भाई, टू से छोटा चाहिए। तो भाई टू से छोटा तो हम पहले भी नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर चुके हैं, इसमें कोई नई बात तो है नहीं, ठीक है। तो ये माइनस इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी, ये जीरो वन, Two three four five dash dash minus one minus two minus three dash dash. ठीक है, तो क्या है, दो से छोटा, दो से छोटा और उसके बराबर, तो यानी दो से छोटा उसके बराबर कहां तक, सॉरी पहले लेफ्ट हैंड साइड लिखेंगे ना, इन्फिनिट माइनस इन्फिनाइट और ये टू, तो इधर क्लोज ब्रैकेट और इधर ओपन ब्रैकेट। ठीक है बच्चों, इसके बाद आता है सिक्सटीन हो गया, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी भी खुद कर लोगे आप, ट्वेंटी भी खुद कर लोगे। ट्वेंटी क्वेश्चन तो सेम फिफ्टीन जैसा ही है, बस एक डिजिट का फर्क है। ठीक है, तो प्यारे बच्चों इस हिसाब से हम लोगों ने क्या देखा, हम सभी ने लीनियर इनइक्वालिटीज के कुछ बेसिक क्वेश्चंस को हमने यहाँ पर सॉल्व कर लिया है। लीनियर इनइक्वालिटीज के कुछ बेसिक क्वेश्चंस को हमने यहाँ पे सॉल्व कर लिया है। ठीक है, और आज मैं यहीं तक ही छोड़ रहा हूं, और जितने क्वेश्चन मैंने छोड़े हैं उन सभी क्वेश्चनों को बच्चों आपको ट्राई करना है, बिल्कुल सेम इसी तरह से। और मैंने आपको यह भी समझा दिया कि जब भी लीनियर इनइक्वालिटी का ग्राफ बनाएंगे तो इस तरीके से बनाएंगे, अगर इक्वल टू है साथ में तो डार्क सर्कल, और अगर भाई इक्वल टू नहीं है तो एक सिंगल सर्कल। और लीनियर इक्वालिटी का जब इंटरवल लिखते हैं हम लोग तो हमेशा लेफ्ट टू राइट लिखते हैं। क्या लिखते हैं? लेफ्ट टू राइट। तो इस बात का बच्चों ध्यान रखना। अच्छा मान लो, अगर मान लो भाई ये x जो है वो टू से क्या आ जाता, मान लो ऐसा आ जाता, मतलब ये ऐसा आ जाता, ठीक है, मतलब x ग्रेटर आ जाता, तब हम नंबर लाइन पे कैसे दिखाते इसको, तब हम नंबर लाइन पे इसको ऐसे दिखाते, minus infinity, infinity, zero, one, two, three, four, dash dash, minus one, minus two, minus three, dash dash. ठीक है, हाँ जी, तो क्या हुआ, टू से ग्रेटर, टू से ग्रेटर, हाँ जी, अब क्या इक्वल टू, तो मतलब डार्क गोला, और ग्रेटर है तो इस तरफ, तो मतलब कैसे दिखाओगे, लेफ्ट टू राइट। तो अब लेफ्ट में, अब देखो राइट में कौन पहुंच चुका है, इन्फिनाइट, लेफ्ट में कौन पहुंच चुका है, टू, तो टू से लेके इन्फिनाइट, हाँ जी, इक्वल टू है तो क्लोज्ड ब्रैकेट, यहाँ इन्फिनिटी के बारे में कोई रिलेशन नहीं है तो ओपन ब्रैकेट। समझ में आ रही है बात? तो बच्चों ध्यान रखना कि जब भी आप इंटरवल शो करोगे तो ऑलवेज किसमें करोगे, लेफ्ट टू राइट। कैसे करोगे, लेफ्ट टू राइट। तो इस बात का ध्यान रखना बच्चों, ठीक है। तो चलिए आप लोग इसको नोट कर लीजिए और आज की क्लास में यहीं खत्म करता हूं, ठीक है। चलिए बाय।